Bright Tutee. Every student matters.
यहां पर हम लोग कार्बन के सबसे सरलतम यौगिकों का अध्ययन कर रहे हैं और कार्बन के सबसे सरलतम यौगिकों को हम लोग कहते हैं हाइड्रोकार्बन। कार्बन के जो सबसे सरलतम यौगिक है, उन सरलतम यौगिकों में से एक यौगिक है उसे हम लोग कहते हैं हाइड्रोकार्बन। तो अब हम लोग यहां से हाइड्रोकार्बन क्या होते हैं इन सब के बारे में अध्ययन करेंगे। तो हाइड्रोकार्बन, अब नाम से यदि आप देखें तो साफ समझ में आएगा कि हाइड्रो का मतलब होता है हाइड्रोजन और कार्बन का मतलब होता है कार्बन। तो हाइड्रोकार्बन की परिभाषा क्या होगी? हाइड्रोकार्बन कार्बन के यौगिक होते हैं जिनमें कार्बन हाइड्रोजन के साथ सह संयोजी आबंध बनाते हैं, है ना। तो यह बहुत ही साधारण सी हम लोगों ने परिभाषा देखी कि यदि आपसे कोई कहता है कि भाई हाइड्रोकार्बन क्या है, तो आप कह सकते हो कि हाइड्रोकार्बन हाइड्रोजन और कार्बन के यौगिक है। कैसे यौगिक है? यह कार्बन के ऐसे यौगिक है जिनमें हाइड्रोजन और कार्बन क्या करते हैं, सहसंयोजी आबंध बनाते हैं। अब हाइड्रोजन और कार्बन सहसंयोजी आबंध कैसे बनाते हैं उसको हम लोग थोड़ा सा समझने की कोशिश करते हैं कि हम जानते हैं कि कार्बन की जो संयोजकता है, कार्बन की संयोजकता क्या है? कार्बन की संयोजकता 4 है, है ना। यहां पर मैंने यह कार्बन लिखा और कार्बन के चारों, ये मैंने कार्बन के चारों तरफ 4 बिंदु लगा दिए हैं। हम जानते हैं कि इन 4 बिंदुओं को हम लोग 4 इलेक्ट्रॉन कहते हैं और यह 4 इलेक्ट्रॉन कहां पर है? यह 4 इलेक्ट्रॉन कार्बन के सबसे बाहरी कक्ष में उपस्थित है। अब हम हाइड्रोजन की बात करें कि हाइड्रोजन कार्बन के साथ में क्यों आबंध बनाता है, तो हम जानते हैं कि हाइड्रोजन के बाहरी कक्ष में केवल एक इलेक्ट्रॉन है। अब इसे हीलियम जैसा निष्क्रिय होने के लिए एक और इलेक्ट्रॉन की जरूरत है। अब इसके पास में दो ही रास्ते हैं, या तो ये अपना एक इलेक्ट्रॉन किसी को दे दे या ये किसी से एक इलेक्ट्रॉन ले ले। पर चूंकि यह इतना छोटा परमाणु है कि यह किसी से एक इलेक्ट्रॉन ले भी नहीं सकता, तो इसके फलस्वरूप इसकी मजबूरी हो जाती है कि यह इलेक्ट्रॉन साझा करे। तो हमने इस अध्याय के शुरुआत में देखा भी था कि यह दूसरे हाइड्रोजन के साथ में मिलकर बंध बनाता है और यह बंध भी सहसंयोजी बंध होता है, क्योंकि यहां पर भी हाइड्रोजन दूसरे हाइड्रोजन के साथ में इलेक्ट्रॉन को साझा कर रहा है। अब यही इलेक्ट्रॉन को साझा करने का जो गुण है, इसी गुण के कारण ये कार्बन के साथ में भी इलेक्ट्रॉन को साझा करता है। तो आइए देखते हैं किस तरीके से एक साधारण सा हाइड्रोकार्बन बनता है। ये कार्बन है, कार्बन के चारों तरफ के बाह्य कक्षा में 4 इलेक्ट्रॉन हमने बिंदु के रूप में दर्शाए हैं। यहां पर यह हाइड्रोजन है, इस हाइड्रोजन के बाहरी कक्ष में भी एक इलेक्ट्रॉन है। इस तरीके से हम कह सकते हैं कि इस कार्बन के एक इलेक्ट्रॉन और इस हाइड्रोजन के एक इलेक्ट्रॉन के बीच में सहसंयोजी बंध बन गया। इस तरीके से क्या हुआ, अब कार्बन के पास में 5 इलेक्ट्रॉन हो गए, 1 2 3 4 और पांचवा हाइड्रोजन का। और हाइड्रोजन के पास देखिए 2 इलेक्ट्रॉन हो गए, एक खुद का और एक कार्बन का। इस तरीके से हाइड्रोजन की जो जरूरत थी, हाइड्रोजन की जरूरत पूरी हो गई है। किंतु यदि आप ध्यान से देखेंगे तो अभी कार्बन की जरूरत पूरी नहीं हुई है। क्यों? क्योंकि कार्बन में क्या हो रहा है कि कार्बन के पास में 5 ही इलेक्ट्रॉन हुए, उसे 3 और इलेक्ट्रॉनों की जरूरत है। तो ये क्या करता है, ये और भी हाइड्रोजन के अणुओं को हाइड्रोजन के परमाणुओं को आमंत्रित करता है अपने पास और कहता है कि आप मेरे साथ इलेक्ट्रॉन साझा कर लीजिए। तो जब ये 3 और हाइड्रोजन के परमाणु इसके पास में आएंगे तो क्या होगा, ये इनके साथ में सहसंयोजी आबंध बना लेगा। इस तरीके से सहसंयोजी आबंध बनने से क्या हो रहा है, देखिए चारों हाइड्रोजन की जो जरूरतें हैं वो पूरी हो गई। हाइड्रोजन के पास में एक इलेक्ट्रॉन था, इसे निष्क्रिय होने के लिए या पूर्ण विन्यास ग्रहण करने के लिए 2 इलेक्ट्रॉनों की जरूरत थी, तो कार्बन ने अपना एक इलेक्ट्रॉन इसके साथ में साझा करके इसकी जरूरत पूरी कर ली। इसी तरीके से इस हाइड्रोजन की भी जरूरत पूरी हो गई, इसकी भी पूरी हो गई और इसकी भी पूरी हो गई। और इसके बदले में कार्बन को क्या मिला? यदि आप कार्बन के कुल इलेक्ट्रॉनों की संख्या गिने तो कार्बन के खुद के 4 इलेक्ट्रॉन हैं, लेकिन यह चारों इलेक्ट्रॉन हाइड्रोजन के एक एक इलेक्ट्रॉनों के साथ में जो आबंध बनाया है, इस आबंध के बनाने से यदि आप देखेंगे तो क्या हो रहा है कि यहां पर कार्बन के पास में अब टोटल 8 इलेक्ट्रॉन हो गए। 8 इलेक्ट्रॉन होने का मतलब क्या है कि ये इसका जो विन्यास है वह पूर्ण हो गया है। और इस तरीके से अब हमारे पास में कौन सा नया यौगिक मिला, कार्बन क्या है, एक है, हमने एक कार्बन लिख दिया। अब कितने हाइड्रोजन है कुल, इसमें 4 हाइड्रोजन है, तो हमने हाइड्रोजन लिखा और हाइड्रोजन के आगे 4 लिख दिया, ठीक है ना। तो इस तरीके से यहां पर जो ये यौगिक बना, इस यौगिक का नाम होगा हाइड्रोकार्बन, इसे हम लोग कहेंगे हाइड्रोकार्बन।
अब यह सबसे सरलतम हाइड्रोकार्बन है। क्यों? क्योंकि इसमें क्या है, एक कार्बन है और चार हाइड्रोजन है। इसे हम लोग हाइड्रोकार्बन कहेंगे, है ना। तो हाइड्रोकार्बन की परिभाषा क्या है कि यह कार्बन के यौगिक होते हैं जिसमें क्या होता है, कार्बन और हाइड्रोजन आपस में सहसंयोजी आबंध बनाकर क्या होते हैं, मतलब इलेक्ट्रॉनों को साझा करके सहसंयोजी आबंध बनाते हैं, और ऐसे यौगिकों को हम लोग हाइड्रोकार्बन कहते हैं। तो यह सबसे सरलतम हाइड्रोकार्बन है। तो अब इस सरलतम हाइड्रोकार्बन का कुछ ना कुछ नाम तो होगा। इसका नाम होता है मीथेन। इसके हम लोग क्या कहते हैं, इसे कहते हैं मीथेन, है ना। और यह एक प्रकार की गैस है। अब इसे हम मीथेन क्यों कहते हैं, इसे हम लोग बाद में बड़े विस्तार से समझेंगे जब हम लोग इसका क्या करेंगे, इसका नामकरण करना सीखेंगे, है ना। तो आइए अभी तो हम लोग शुरुआत ही कर रहे हैं कि कार्बन के यौगिक क्या होते हैं। तो हमने अभी तक देखा कि कार्बन के सबसे सरलतम जो यौगिक होते हैं, कार्बन के सबसे सरलतम यौगिकों को हम लोग हाइड्रोकार्बन कहते हैं। और हाइड्रोकार्बन क्या होते हैं, हाइड्रोकार्बन क्या होते हैं, कार्बन और हाइड्रोजन के यौगिकों को हम लोग हाइड्रोकार्बन कहते हैं। कार्बन और हाइड्रोजन आपस में मिलकर क्या करते हैं, आपस में मिलकर यह इलेक्ट्रॉनों को साझा करते हैं। इलेक्ट्रॉनों को साझा करने के फलस्वरूप वहां पर क्या बन रहा है, इलेक्ट्रॉनों को साझा करने के फलस्वरूप वहां पर सहसंयोजी आबंध बन रहे हैं और इस तरीके से वहां पर हाइड्रोकार्बनों का निर्माण हो रहा है।